चलिए बनाई जाए आलू का पराठा। सबसे पहले एक पैन में हमने तेल गरम कर लिया। अभी हम लोग मिर्ची को कट करेंगे। तो इसमें मेरी मम्मा ना ढेर सारा मिर्ची यूज़ करती है। ग्रीन चिली से ना स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो जब तक मिर्ची कट किया, तेल गरम हो चुका था तो हमने इसमें ऐड कर दिया अपनी कटी हुई मिर्ची को और अच्छे से उसको भून लेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का खूब सारा पेस्ट। इससे भी इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो इन सबको अच्छे से भूनते रहना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, उसके साथ ना मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। ये सब मसाला नॉर्मली हर कोई यूज़ करता है। इससे स्वाद अच्छा आता ही आता है, कलर भी बहुत बढ़िया आता है। तो ये देखो हमारा मसाला ना भूनना स्टार्ट हो चुका है। तो अभी मसालों को ना थोड़ा थोड़ा ना पानी डाल के भी भूनेंगे। फाइनल कलर देखो अभी रेडी हो चुका है हमारा मसाला। तो अब इसके लिए हम लोग धनिया पत्ता का ना गला रेत देंगे। मतलब मेरी मम्मी अभी धनिया पत्ता काट रही है, जिसको कि हम लोग उसमें ऐड करेंगे। और हमारा आलू भी बॉयल्ड होके तैयार हो चुका था तो आलू को मैश करने के बाद उस मसाले के अंदर हमने ऐड कर दिया है और उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, ताकि कोई भी गुठली बाकी ना रह जाए। और अभी जो हमने धनिया पत्ता कट किया था उसको फेंक के मारेंगे इसमें और उसको भी ना घोट देंगे इन सब के साथ, मतलब अच्छे से वेल मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए रेडी हो चुका है ऑलमोस्ट। उसमें हमने अजवाइन और मंगरेला ऐड कर दिया है। सबको अच्छे से मिला लेना है ताकि कहीं पे भी स्वाद में कमी ना रहे। और अभी ऑलमोस्ट हमारा भुन चुका है तो हम लोग गैस बंद करके इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अभी आटा लगा दिया था तो उस मम्मी ने यहाँ पे लोई तैयार किया, उसमें डालेंगे ये खूब सारा भर भर के ये आलू वाला मसाला। और आप में से किसको किसको ये सबसे टफ पार्ट लगता है, मतलब कि अभी गोल करना उतना टफ नहीं होता है। आपने गोला तो बना लिया है पर जब आप उसको रोल करोगे ना, ये ये पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है ताकि आप इवनली ना उसको रोल कर पाओ। और जब आप रोल करते हो तब सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि पराठा फट जाता है और मसाला बाहर निकल जाता है। कोई बात नहीं, ध्यानपूर्वक करें इसको। और पैन गरम हो चुका था तो उस पर हमने अपना ये पराठा रख दिया है। थोड़ी देर के बाद उसको हम लोग एक साइड से पलट देंगे क्योंकि वो एक तरफ अच्छे से सिक चुका है। और अब इस पर हम ऐड करेंगे रिफाइन ऑयल। ये देखो हमारा आलू पराठा ऑलमोस्ट रेडी है। इसको अच्छे से ना नचा नचा के, जैसे कि ये डीजे वाले बाबू का डिस्क हो, और <laughs> इसको अच्छे से इवनली ना हम लोग सेक लेंगे बढ़िया से। सो फाइनली हमारा पराठा हो चुका है खाने को तैयार। इसको मैं खाने वाली हूँ ओल की चटनी, मेयोनीज, टमाटो सॉस एंड हमारे यहाँ कुच्चा वाला जो अचार होता है और चिली के साथ। ये देखो फ्रेंड्स कितना सुंदर बन के रेडी हुआ है। मसाला भी काफ़ी अच्छे से मम्मा ने फिल किया है। और मैं ना इसको काफ़ी टाइम बाद खाने वाली हूँ क्योंकि ऑलमोस्ट जब जब ठंडा का दिन होता है ना तब हमारे यहाँ ये ज़्यादा बनाया जाता है। तो चलो मैं आपको खा के बताती हूँ ये कैसा बना है। मैंने इसको मेयोनीज और टमाटो सॉस के साथ खाया था और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगा।
आप लोग अपने घर पे ना इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बना के देखना। आलू पराठा तो सभी बनाते हैं, मेरी मम्मी की रेसिपी आप ट्राई करना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना।